जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे जो t20 blast का मैच नंबर 95 खेला जाएगा, यानी कि मैच नंबर पिचानवे जो खेला जाएगा GLO वर्सेज SOM की टीम के बीच में, यानी कि glamorgan और somerset की टीम के बीच में। तगड़ा मैच आपको देखने को मिलेगा, दोनों टीम्स में काफी अच्छे प्लेयर मिलेंगे। तो आज के मैच में कौन से प्लेयर्स को आप लोग अपनी टीम में पिक करोगे भाई, किसको टीम में कैप्टनसी करोगे, किसको वाइस कैप्टनसी करोगे, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो वो सारी चीज़ें आपको विद स्टेट्स में आगे वीडियो में देने वाला हूँ। तो ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है, बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बना के अच्छी विनिंग करना चाहते हो ना भाई, विद स्टैट्स आपको मैं सारी चीज़ें देने वाला हूँ, तो कोई भी स्टैट्स आपको मिस नहीं करना। सबसे पहली चीज़ आपको ये ध्यान में रखनी है। और अगर आप लोग एक सिलेक्शन बेस्ड टीम बना के खेलना चाहते हो ना, तो भाई वीडियो देखने की आपको जरूरत भी नहीं है। सीधा टॉस के टाइम पे अपनी टीम बनाओ, सिलेक्शन बेस्ड प्लेयर जिनका सिलेक्शन सबसे ज़्यादा अपनी टीम में उठाओ और भाई अपनी टीम बना लो। लेकिन उससे आपको कभी कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखना, क्योंकि सिलेक्शन बेस्ड टीम हर बंदा आपको बनाता हुआ दिखेगा। अगर आपको फैंटेसी खेलनी है ना, तो फिर आपको कुछ चीज़ें यूनिक करनी पड़ेगी, कुछ अलग आपको ट्राई करना पड़ेगा और अपनी टीम में रिस्क लेना पड़ेगा, चाहे कैप्टन वाइस कैप्टन पे रिस्क लो या फिर भाई आप लोग नॉर्मल प्लेयर के ऊपर रिस्क लो, ठीक है। तो रिस्क आपको फैंटेसी के अंदर लेना पड़ेगा। तो क्या आप लोग अलग चीज़ें ट्राई करोगे वो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, तो ध्यान से आपको ये वीडियो देखना है, बिल्कुल भी आप लोग स्किप नहीं करना। सबसे पहले चैनल पर नहीं हो तो एक सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर आप लोग ऑन कर लेना, क्योंकि आने वाले किसी भी मैच की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। वेन्यू की बात करें दोस्तों, सोफिया गार्डन्स कार्डिफ के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। सबसे पहले अगर आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया, ये Telegram Channel है, ज्वाइन कर सकते हो। इसका जो लिंक रहेगा वो आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में, प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दोनों जगह पे मिलेगा, क्योंकि टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में चेंज करेंगे, आपको सारी अपडेट टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो ज्वाइन कर लेना दोस्तों कमेंट सेक्शन में, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा। मैच की बात करते हैं भाई, अब इंपॉर्टेंट चीजें स्टार्ट होगी, ध्यान से सुनना जो चीजें बताऊंगा। वेन्यू की बात करें, सोफिया गार्डन्स कार्डिफ के वेन्यू पे मैच है। टोटल इस वेन्यू पे 60 मैचेस खेले जा चुके, उनतीस फर्स्ट बैटिंग ने विन करे और उनतीस ही मैच यहाँ पे भैया सेकंड बैटिंग ने विन करे। तो यहाँ पे तो कोई डिफरेंस आपको नहीं दिखेगा। दो मुकाबले टाई हो चुके, एवरेज जो स्कोर है लगभग 155 के आसपास है। मतलब अगर t20 match के हिसाब से देखा जाएगा तो उतना बड़ा स्कोर आपको नहीं लगेगा 155 का, क्योंकि नॉर्मली देखो अगर यहाँ पे 165 170 के आसपास अगर एवरेज स्कोर होता ना, तो हम लोग एक चीज कह सकते थे कि भाई शायद चीजें बैटिंग के फेवर में जा सकती है, लेकिन एवरेज स्कोर केवल 155 है, मतलब कहीं ना कहीं चीजें यहाँ पे बॉलर्स को भी हेल्प जरूर करेंगी। तो गेंदबाजी सेक्शन भी आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट सेक्शन यहाँ पे जरूर बन सकता है। उसके बाद में देखोगे यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न में क्लियर आप लोगों के सामने एक चीज हो जाएगी, 150 से कम 21 बार अब तक स्कोर बन चुका, ठीक है। 190 प्लस स्कोर देख लो, केवल सात मैच में बना, और मैच भी देखोगे तो भाई लगभग 60 मैच खेले जा चुके, केवल सात मैच में 190 प्लस का स्कोर गया, मतलब कंडीशंस यहाँ पे बॉलर्स को ज्यादा हेल्प कर सकती है, शायद बल्लेबाजों के फेवर में उतना ना जाए, लेकिन भाई किसी किसी मैच में बड़ा स्कोर भी बन सकता है, वो ध्यान रखना। लेकिन ओवरऑल मिला के देखोगे तो कंडीशंस कहीं ना कहीं बॉलर्स को जरूर यहाँ पे फेवर करेंगे। उसके बाद में दोस्तों आगे चलते हैं, यहाँ से बात करते हैं रिसेंट मैचेस की। अब यहाँ देख लो इस वेन्यू पे पिछले मैचेस में कितना स्कोर बना। लास्ट मैच देखोगे जीएलएम की टीम ने एक सौ तिरासी करे, यहाँ पे जीएलएस सीएस की टीम ने केवल एक सौ इक्यावन करे। पहली पारी में जरूर हमें बहुत बढ़िया स्कोर देखने को मिला, जो कि t20 के मैच के हिसाब से होना भी चाहिए। सेकंड मैच में आओगे ईएसएस ने दो लगा दिए, glamorgan की टीम 175 कर पाई। उसके बाद में शूरे की टीम ने 236 करे, glamorgan की टीम ने 171 करे। इसी वेन्यू के जो मैचेज है मैं उनकी बात कर रहा हूं, तो पिछले तीन मैच देखोगे फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम बहुत बढ़िया खेली। इवन आप लोग एवरेज मान के चलोगे 170 प्लस 180 का स्कोर यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने जरूर किया, लेकिन सेकंड बैटिंग करने वाली जो टीम है वो फर्स्ट मैच में एक सौ इक्यावन कर पाई, सेकंड मैच में चेज नहीं हुआ क्योंकि 226 बहुत बड़ा स्कोर होता है। glamorgan ने फिर भी 175 करे जो कि काफी अच्छी बैटिंग है। नीचे आओगे 236 भी भाई चेज नहीं हो सकता, टी ट्वेंटी में हो सकता है लेकिन बहुत कम चांसेस हो सकते हैं, बट सेकंड बैटिंग करते हुए एक सौ इकहत्तर करना भी मेरे हिसाब से ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी टीम्स की। तो स्कोर में कोई कमी आपको नहीं दिखेगी। यहाँ पे एक चीज हमें जो है क्लियर हो पा रही है कि शायद बैटर्स को भी हेल्प यहाँ पे हो सकती है, लेकिन डिपेंड करता है कि वो स्टार्ट किस प्रकार का मिलेगा। अगर टीम्स को स्टार्टिंग में स्टार्ट बढ़िया नहीं मिलेगा ना, एक दो विकेट जल्दी जाएंगे तो फिर ये आपको 170 175 शायद देखने को भी ना मिले। तो कम से कम मान के चलो चार से पांच ओवर टीम्स की अगर विकेट ना गिरे ना तो फिर आप लोग यहाँ पे 170 175 का स्कोर यहाँ पे आपको जरूर से देखने को मिल सकता है। उसके बाद में नीचे चलोगे, जहां से बात करें हेड टू हेड मैचेस में दोनों टीम्स के बीच में पंद्रह मुकाबले हो चुके हैं, पांच glamorgan ने विन करे, दस somerset की टीम ने विन करे। एक बढ़िया लॉजिक आपको बताऊं, यहां से ना आपको एक चीज बता दूं, GLA वर्सेज यहाँ पे somerset की जो टीम है इनके बीच में जो पिछले दस मुकाबले हुए ना, दस के दस मैच भाई SOM की टीम ने विन करे और एक सिंगल मैच भी glamorgan की टीम पिछले दस मुकाबलों में नहीं विन कर पाई है somerset के सामने, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, तो somerset थोड़ा सा फेवरेट हो सकती है। पिछले तीन मुकाबले देख लो भाई, तीनों मैच एक तरफा यहाँ पे somerset की टीम ने विन करे। glamorgan पहले बैटिंग करते हुए एक सौ तिरपन कर पाई, यहाँ पे देखोगे चेज नहीं हुआ केवल फिफ्टी कर पाई, यहाँ देख लो केवल एक सौ तिहत्तर, बट somerset ने सिर्फ एक विकेट पे चेज कर दिया। तो मतलब somerset और जब भी glamorgan के बीच में मैचेज होते हैं तो somerset की टीम जरूर बेहतर परफॉर्मेंस करके जाती है। उसके बाद में चलेंगे टीम की परफॉर्मेंस पे। glamorgan के प्लेयर्स की बात करेंगे, पूरे देखो बल्लेबाजी सेक्शन के प्लेयर के स्टेट्स है, जहां पे कोलिन इंग्रम के नाम आठ मैच में तीन सौ उनतीस रन से तगड़ी एवरेज है चौवन की। कोके के नाम देखोगे दस मैच में तीन सौ अठासी रन से साढ़े अड़तालीस का एवरेज है। तो दोनों प्लेयर जो कि आपको टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज मिलेंगे तगड़ी फॉर्म में देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में वैन गंगटन रहेंगे, छियानवे रन है। नीचे आओगे यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट ने दस मैच में देखोगे दो सौ उनहत्तर जो कि हर मैच के लिए अब तक और साढ़े उनतीस के आसपास का एवरेज मिलेगा। कार्लसन की बात करें तो दस मैच में दो सौ पैंतीस है, साढ़े तेईस का एवरेज है। उसके बाद में डब्ल्यू रूट की बात करें दो नौ मैच में एक सौ तैंतीस है, साढ़े बाईस के आसपास एवरेज मिलेगा। तो इनके जो सबसे तगड़ी फॉर्म में प्लेयर आपको मिलेंगे वो रहेंगे कोलिन इंग्रम भैया, कोके आपको देखने को मिल जाएंगे। नीचे आओगे सैम नॉर्थ ईस्ट, देखो मैं बैटिंग सेक्शन के प्लेयर्स की बात कर रहा हूं, ठीक है। उसके बाद में आपको यहां से एक प्लेयर मिलेगा कार्लसन और यहां से मिलेगा भाई रूट। ये पांच ऐसे प्लेयर है जो कि glamorgan की साइड से बैटिंग डिपार्टमेंट के अंदर काफी अच्छी फॉर्म में आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी स्टैट्स देखो पूरे प्लेयर के आप लोग अपने हिसाब से देख लेना। उसके बाद में अदर प्लेयर्स की बात करूं, गोरविन देखोगे एक ही मैच खेलने का मौका मिला, बारह रन करे। बाकी कोई भी प्लेयर आपको यहाँ ऐसा नहीं दिखेगा जिसने कुछ खास परफॉर्मेंस बैटिंग के अंदर किया हो। मतलब ये पांच जो प्लेयर आपको मिलेंगे ना, इनके ऊपर मान के चलो बहुत हद तक डिपेंड करेगी glamorgan की जो बैटिंग होने वाली, ठीक है। बाकी पूरे प्लेयर के स्टैट्स आप लोग एक बार खुद से रीड कर लेना। इनके गेंदबाजी सेक्शन पे चले दोस्तों तो यहां से गेंदबाजी में देख पाओगे डाउथवेट ने छह मैच में दस विकेट निकाल रखे, जबकि मैकलोरॉय ने यहाँ पे 16 विकेट निकाले हैं 10 मैच के अंदर, ठीक है। हेडजोगलू की बात करें 9 मैच में 14 विकेट है। कार्लसन के नाम पाँच दस मैच में दो विकेट है, जबकि आरजे स्मिथ ने आठ मैच में आठ विकेट लिए। गोरविन ने एक ही मैच खेला, एक विकेट लिया, बट अपने ओवर चार कंप्लीट करे थे। सिसोदिया देखोगे छह मैच में पांच विकेट है, इक्कीस ओवर की गेंदबाजी करवाई। गगटन देखोगे पांच मैच उन्नीस ओवर पांच विकेट। उसके बाद में क्लावेन उतना कुछ खास किया नहीं, साल्टर को छोड़ सकते हो। यहाँ से देखोगे पोडमोरे जिन्होंने एक ही मैच खेला था, चार ओवर पूरे करे बट विकेटलेस थे। उसके बाद में जेडून हसन रहेंगे, नौ मैच नौ ओवर गेंदबाजी करवाई, विकेटलेस रहे। टेलर ने चार मैच में सिर्फ दो ही ओवर गेंदबाजी करवाई। अब देखो इन इनका जो प्लेइंग इलेवन रहेगा ना वो तो भाई टॉस के बाद पता लगेगा, लेकिन इनके जो मेन गेंदबाज रहेंगे सबसे पहले डाउथवेट जो कि छह मैच में बीस ओवर गेंदबाजी करवा चुके हैं। मैकलरॉय देखोगे दस मैच में लगभग अड़तीस ओवर गेंदबाजी, मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप लोग कह सकते हो हर मैच में चार ओवर की गेंदबाजी। सोलह विकेट भी है। हेरजोगलू के नाम चौदह विकेट है जो कि एक मेन गेंदबाज के रूप में खेलेंगे। कार्लसन ने केवल दस मैच में साढ़े पांच ओवर के आसपास गेंदबाजी करी है, तो उतने मैं इंपॉर्टेंट गेंदबाज नहीं समझूंगा। आरजे स्मिथ जरूर इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनतीस ओवर की गेंदबाजी और आठ विकेट इनके नाम है। सिसोदिया के नाम छह मैच में इक्कीस ओवर और पांच विकेट इनके नाम है। गगटन के नाम पांच मैच में उन्नीस ओवर और पांच विकेट है। मेन जो गेंदबाज रहेंगे वो आपको सीधा सीधा बता देता हूं, डाउथवेट रहेंगे, मैकलरॉय रहेंगे, हेरजोगलू रहेंगे, नीचे आओगे स्मिथ रहेंगे, यहां से भैया सिसोदिया रहेंगे और वैन गगटन रहेंगे, ठीक है। ये आपके लिए छह मेन गेंदबाज रहेंगे। अब इन छह में से जो भी खेलेगा डायरेक्ट आप लोग अपनी टीम में पिक कर पाओगे। उसके बाद में बात करते दोस्तों यहां से अगली जो टीम रहेगी somerset की, उनके प्लेयर देखोगे डिक्सन के नाम पांच मैच में एक सौ सत्ताईस रन है। कैडमोरे जो कि ऊपर बैटिंग करेंगे खतरनाक फॉर्म में भाई, दस मैच में तीन सौ तेईस रन है, ठीक है। बेंटन जो कि ओपनिंग करेंगे नौ मैच में तीन सौ सत्रह, साढ़े उनतालीस के आसपास एवरेज है। टॉम एबल जो कि मिडल में बल्लेबाजी करेंगे नौ मैच दो सौ पंद्रह, साढ़े पैंतीस का एवरेज है। Will समेत जो कि हिट एंड मिस वाले प्लेयर है, दस मैच दो सौ साठ रन से छब्बीस का एवरेज है। बेन ग्रीन जो कि गेंदबाजी से भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, दस मैच में सड़सठ रन है, लेकिन गेंदबाजी देखोगे दस मैच में बाईस विकेट्स है, ठीक है। तो मेन गेंदबाज के रूप में खेलेंगे, बल्लेबाजी आएगी तो वहां पे रन जरूर कर सकते हैं। लुइस ग्रोगरी दस मैच में केवल पिचहत्तर है, लेकिन गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। दस मैच में नौ विकेट इनके नाम है, लगभग साढ़े चौबीस ओवर गेंदबाजी करवाई है। रियोल वेंडर मारो देखोगे बल्लेबाजी आएगी जरूर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, लेकिन मेन गेंदबाज के रूप में खेलेंगे। गेंदबाजी देखोगे दस मैच में उनतीस ओवर करवा के तेरह विकेट इनके नाम है, ठीक है। तो ये इनके कुछ एक मेन प्लेयर आपको मिल जाएंगे। मेन गेंदबाजी डिपार्टमेंट में चलोगे वहां से देखो बेन ग्रीन मेन गेंदबाज रहेंगे। ब्रुक्स जो कि लास्ट मैच में भी अच्छी फॉर्म दिखा के आए, तीन ओवर करवाए, दो विकेट इन्होंने लिए। सोहेब बासिर देखोगे दो मैच में छह ओवर गेंदबाजी है, तीन विकेट इनके नाम थे। डेवी के नाम पांच मैच में सत्रह ओवर गेंदबाजी है, दस विकेट इनके नाम है। वेंडर मरव तेरह विकेट है, मैट हेनरी के नाम पंद्रह विकेट है, ग्रोगरी के नाम नौ विकेट और ओवरटन के नाम सात विकेट है। अब इनमें से फाइनली कौन से प्लेयर खेलेंगे वो कह नहीं सकते, क्योंकि भैया टॉस के बाद में जब इनके लाइनअप्स आएंगे ना तभी क्लियर हो पाएगा कि कौन कौन से प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखेंगे। लेकिन मेन गेंदबाज रहेंगे वो रहेंगे बेन ग्रीन, ब्रुक्स खेलेंगे मेन गेंदबाज के रूप में खेलेंगे, फिर डवी मेन रहेंगे, रियोल वेंडर मरव यहाँ से भैया मैट हेनरी।
ये आप लोग पांच इनके मेन गेंदबाज समझ के चलो। बाकी यहाँ से देखो ग्रोगरी इनके मेन ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर है, बीच में एक दो ओवर डेफिनेटली ये गेंदबाजी तो जरूर करेंगे। अब विकेट मिले ना मिले एक अलग चीज है। पीटर सिडल अगर खेलेंगे इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, क्योंकि साढ़े चौबीस ओवर सॉरी साढ़े बाईस ओवर के आसपास गेंदबाजी और सात विकेट भी इनके नाम है, ठीक है। तो इनके जो मेन गेंदबाज है वो आपको बता दिए। बैटिंग के अंदर बात करेंगे तो कैडमोरे रहेंगे, टॉम बेंटन, टॉम एबल रहेंगे, यहाँ से भैया will Smith, ये इनके चार मेन बल्लेबाज आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर बैटिंग का मौका मिलेगा बेन ग्रीन अच्छी कर सकते हैं, ग्रोगरी को मौका मिलेगा वो भी अच्छी बल्लेबाजी करके जा सकते हैं। तो पूरे स्टैट्स आप लोग यहाँ से देख पाओगे somerset की टीम के। यहाँ से आपको दिखा दिए दोस्तों glamorgan की टीम के पूरे स्टेट्स है भाई, एक एक प्लेयर के बैटिंग और बॉलिंग दोनों तरीके से दिखा दिए। अभी चलेंगे अपने डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे, वहां बात करेंगे कि कौन कौन से प्लेयर्स को टीम में पिक करना है। तो सीधा डेमो टीम पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को आप लोग जरूर ऑन कर लेना। चलिए फिर सीधा चलते दोस्तों अपने डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे। अब यहाँ से देखो टीम सिलेक्शन की अगर बात करें तो विकेट कीपिंग सेक्शन में कोकी की ऑप्शन है और बेंटन की ऑप्शन है, नीचे फ्लेचर की ऑप्शन है, लेकिन फ्लेचर उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है। उसके बाद में भाई स्माले की ऑप्शन है, लेकिन छोड़ के चल सकते हो। टॉप के दो प्लेयर आपको मिलेंगे कोके और टॉम बेंटन, दोनों ऊपर बल्लेबाजी करेंगे प्लस तगड़ी फॉर्म में भी है, तो भाई दोनों के साथ में चलते हैं। बैटिंग सेक्शन में आओगे कोलिन इंग्रम जो कि लास्ट मैच नहीं खेले, लेकिन फिर भी अगर आप लोग टीम में पिक करना चाहो, अगर खेले तो ले सकते हो, नहीं खेलेंगे तो भाई फिर तो टीम में पिक करके करोगे क्या, ठीक है। तो फिलहाल ड्रॉप करते हैं, खेलेंगे तो टीम में जरूर पिक करना बनेगा। उसके बाद में कैडमोरे तगड़ी फॉर्म में मिलेंगे, नॉर्थ ईस्ट बहुत अच्छी फॉर्म है, टॉम एबल ये बंदा आपके लिए डिफरेंशियल हो सकता है, स्टार लगा लेना, केवल तैंतीस परसेंट सिलेक्शन है, ठीक है। उसके बाद में बिली रूट जो कि उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है। Will Smith यार देखो मेरा इस प्लेयर को ना हमेशा टीम में पिक करने का मन करता है क्योंकि मुझे काफ़ी तगड़ा ये प्लेयर लगता है, बट यार ये हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, ये चल भी जाए ये फ्लॉप भी चला जाए, इसका कुछ नहीं कह सकते, बट ये बैटिंग आपको टॉप ऑर्डर में करके जरूर देगा, मोस्टली भैया आपको ओपनिंग करता हुआ दिखेगा, तो ले सकते हो, ठीक है। डिक्सन ठीक ठाक फॉर्म है, उतनी अच्छी नहीं कहूँगा, लेकिन नीचे उतनी कुछ खास ऑप्शन नहीं है। सीधा आएंगे ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में, बेन ग्रीन, लुइस ग्रोगरी भैया कार्लसन आपको मिल जाएंगे, यहाँ से ओवरटन खेलेंगे तो ट्राई कर लेंगे, अदरवाइज छोड़ के चलेंगे। गोरविन को ट्राई कर सकते हो जो कि लास्ट मैच ठीक ठाक गेंदबाजी करवा के गए। तो मेन आपको तीन प्लेयर मिलेंगे और तीनों के साथ में आपको जाना है। उसके बाद में बॉलिंग सेक्शन, ये सेक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है। देखो यहाँ से डाउथ वेट जो कि लास्ट मैच नहीं खेले, खेलेंगे तो टीम में ट्राई करना बनता है, बैटिंग आएगी वहां पे भी अच्छा करेंगे, लेकिन गेंदबाजी के रूप में तो भाई आपको एक क्वालिटी गेंदबाजी मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन लास्ट मैच नहीं खेले उसके बेस पे फिलहाल टीम में नहीं रखेंगे। मैकलेरोय को लेकर चलेंगे, मैट हेनरी तो भाई इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में हेर्जोग्लू को लेंगे क्योंकि लास्ट मैच पीछे आपको मैं पूरे स्टैट्स इनके दिखा चुका हूँ, वेंडर मरव इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। केवल अड़तीस परसेंट सिलेक्शन है, किसी ना किसी मैच में गेम चेंजर प्लेयर बन के जरूर निकलेगा। उसके बाद में नीचे आओगे are Smith को ट्राई करना चाहूँ कर सकते हो भाई, यहाँ से ब्रुक्स ने लास्ट मैच अच्छी गेंदबाजी करवाई है, डवे की फॉर्म काफ़ी अच्छी है, आपको मिल जाएगी, तो इनको ट्राई कर सकते हो। तो अभी मेरे हिसाब से ये प्लेयर पिक करने के बाद में ना आप लोग चलोगे सीधा, एक बार मैं यहाँ से बैटिंग सेक्शन से एक प्लेयर पिक करूंगा, फिर मैं अपनी टीम में किसको रखूँ दोस्तों, will Smith के साथ में फिलहाल मैं जाऊँगा। तो ये मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। कोई भी चेंज करूंगा इस टीम में आपको फाइनली जो अपडेट रहेगी वो टॉस के बाद टेलीग्राम पे मिल जाएगी। इसको आप लोग सिर्फ एज ए डेमो टीम लेके चलना, फाइनल टीम मत समझना। चेंजेस करूंगा, फाइनल टीम आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे जरूर मिलेगी। कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके ज्वाइन कर लीजिए। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की सेफ ऑप्शन में आपको बेन ग्रीन मिल जाएंगे भैया, कैडमोरे को ट्राई कर सकते हो, बेंटन और कोके जो कि तगड़ी फॉर्म में है आप लोग ले सकते हो, ट्राई कर सकते हो, नो डाउट। और अगर यहाँ पे somerset की टीम पहले गेंदबाजी करेगी ना तो मैट हेनरी या फिर भैया बेन ग्रीन दोनों आपके लिए अच्छे पिक्स हो सकते हैं as a captain vice captain. तो फिलहाल हम लोग अपनी टीम में जो है कैप्टनसी में किसको रखेंगे, यहाँ से रखेंगे दोस्तों बेन ग्रीन को, वाइस कैप्टन मेरे रहेंगे यहाँ से भैया टॉम कोहलर कैडमोरे, आप चाहो बेंटन को रख सकते हो या फिर अदर किसी को भी ले सकते हो। तो ये मेरा ग्यारह प्लेयर का कॉम्बिनेशन रहेगा, कोई भी चेंज करूंगा टॉस के बाद फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो ज्वाइन करके रखना। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन जरूर कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।